जय हिंद जय भारत दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग मूल विधि का आज का तीन अक्टूबर का पार्ट देखने वाले हैं। तो आपके सामने एक शब्द लिखा हुआ है और धारा लिखा हुआ है एक सौ सैंतीस व्यपहरण किडनैपिंग। तो जो किडनैपिंग होता है, व्यपहरण होता है, आपका रियल में किसका होता है? बालकों का होता है। किसका? या तो बालक का या विकृत चित्त व्यक्ति का। ध्यान दीजिएगा, या तो बालक का या विकृत चित्त व्यक्ति का। विकृत चित्त व्यक्ति कौन होता है? जैसे मान लीजिए ऐसा कोई व्यक्ति जो खुद का मतलब उसको पता नहीं रहता है कि मैं क्या हूँ कैसे हूँ, ठीक है, जिसको अपने बारे में जो पागल टाइप का होता है, तो या तो बालक हो गया या विकृत चित्त व्यक्ति हो गया। और व्यपहरण भी जो है आपका दो प्रकार का होता है। क्या यहाँ से प्रश्न आपका मैं बता दूं, पिछली बार जब आईपीसी था तब यहाँ पे व्यपहरण कई धाराओं में था। जैसे व्यपहरण था, व्यपहरण कितने प्रकार का होता है, फिर व्यपहरण का दंड क्या है, अलग-अलग धाराओं में मतलब फैला हुआ था। लेकिन इसमें क्या किया गया, बीएनएस में क्या किया गया है, सभी चीजों को इसी में आपका डाल दिया गया है। जैसे व्यपहरण के एक में आपका डाल दिया गया है, जैसे मान लीजिए एक सौ सैंतीस का है, मैं आपको बता देता हूँ, एक सौ सैंतीस का एक में आपका बताया गया है क्या, एक सौ सैंतीस का एक में व्यपहरण दो प्रकार का होता है। कैसे दो प्रकार का होता है? जैसे मान लीजिए किसी बच्चे को क्या किया गया या कि, किसी व्यक्ति आपका किसी को विदेश भेज दिया गया, क्या किसी को क्या किया गया, विदेश भेज दिया गया, भारत में से, भारत में से व्यपहरण और विधिपूर्ण संरक्षकता में से व्यपहरण। क्या, एक तो आपका भारत में से व्यपहरण हो गया। देखिए भारत में से जो व्यपहरण होता है, मैं आपको बता दूं, भारत में जो, से जो व्यपहरण होता है वो जो कोई किसी व्यक्ति का उस व्यक्ति की उस व्यक्ति की ओर से सम्मति देने के लिए वैध रूप से प्राधिकृत किसी व्यक्ति की सम्मति के बिना भारत की सीमाओं से परे प्रवरण कर देता है, वह, वह भारत में से उस व्यक्ति का व्यपहरण करता है। मतलब समझ रहे हैं, व्यपहरण जो है आपका पहला प्रकार जो है क्या, व्यक्ति का व्यपहरण जब उसको कहाँ भेज दिया जाएगा, भारत की सीमा से बाहर भेज दिया जाएगा। क्या कर दिया जाएगा, अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति को भारत की सीमा से बाहर भेज दिया गया, ठीक है, तब वो क्या कहलाएगा, आपका किडनैपिंग कहलाएगा, व्यपहरण। लेकिन अगर मान लीजिए कोई बच्चा है या कोई पागल व्यक्ति है तो उसको क्या किया जाएगा, विधिपूर्ण संरक्षकता। जैसे मान लीजिए कोई बच्चा है तो उसका विधिपूर्ण संरक्षकता माता पिता जो भी है और उसको कहा है बाहर नहीं भेजा गया है, बस उनकी संरक्षकता में से उनकी परमिशन के बिना कोई उठा लिया। क्या, जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई छोटा बच्चा है, कोई बच्चा है, उसको उसकी माता पिता की अनुमति के बिना या विधिपूर्ण संरक्षकता, मान लीजिए माता पिता नहीं है, दादा दादी हैं, कोई है, उनकी संरक्षकता के बिना, वहीं भारत में भी है, बच्चे और पागल व्यक्ति के लिए भले ही उनको विदेश नहीं भेजा गया लेकिन भारत में ही कहीं रखा गया है, तब भी आपका व्यपहरण यानी किडनैपिंग का केस बन जाएगा। मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ। जैसे आप सोचिए थाना के, थाना पे आप हैं, जैसे आप थाने में कर्मचारी हैं, पुलिस हैं, ठीक है। आप जब रियल में सोचेंगे, जैसे मान लीजिए मैं पुलिस हूँ, ठीक है, मानना क्या है <laughs> हुई, जैसे मान लीजिए मैं थाने में बैठा हूँ, ठीक है, इस चीज को मान सकते हैं क्योंकि अभी मैं थाने में नहीं हूँ। एक व्यक्ति आता है, एक व्यक्ति आता है, कहता है कि मेरा बच्चा खेल रहा था वहां पे और कोई उसको उठा ले गया। मैं पूछूंगा कितना एज का था, तो कहेगा कि मेरे लड़के का एज यही दस बारह साल था, तो बालक की परिभाषा में आ जाएगा। फिर किसका केस बनेगा, एक सौ सैंतीस, सेक्शन एक सौ सैंतीस का केस बन जाएगा। अब और क्या हो जाएगा, मान लो अब मुझे पता चलता है कोई व्यक्ति आता है, कहता है मेरे भाई को मतलब कोई विदेश भेज दिया, क्या उसको ले गया बहला फुसला के जैसे भी, और उसको क्या किया, विदेश भेज दिया, तो वो क्या हो जाएगा आपका, भारत की सीमा से परे हो जाएगा। तो वो आपका कौन सा हो जाएगा, पहला वाला हो जाएगा। कौन सा वाला हो जाएगा आपका, पहला हो जा वाला हो जाएगा, यानी भारत में से व्यपहरण। पहले वाले को क्या कहा जाता है, लिख लीजिएगा, लिखना होगा तो भारत में से व्यपहरण, यानी भारत की सीमा से क्या किया गया, बाहर भेज दिया गया। और दूसरा वाला क्या है, बच्चा खेल रहा था, मैंने बोला आपका विधिपूर्ण संरक्षकता से व्यपहरण। क्या, विधिपूर्ण संरक्षकता से व्यपहरण। तो अब आपका एक सौ सैंतीस का, सॉरी ये दो में नहीं है, ये एक सौ सैंतीस का एक में क और ख है, ध्यान दीजिएगा, एक सौ सैंतीस का एक में क और ख है। एक सौ सैंतीस का एक क्या कहता है, भारत में से व्यपहरण, ख क्या कहता है, विधिपूर्ण संरक्षकता से व्यपहरण। अब एक सौ सैंतीस का दो क्या है, इसके लिए दंड बताता है। क्या, एक सौ सैंतीस का जो क्या है, व्यपहरण के लिए दंड बताता है। तो व्यपहरण के लिए दंड लिख लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपका, पूछा जा सकता है। व्यपहरण के लिए दंड है आपका किसी बात के कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी। क्या कोई किसी भी तरह का कारावास हो सकता है, सात वर्ष तक का और जुर्माना। क्या, सात वर्ष तक का और आपका जुर्माना।
ये आपका किसमें दिया गया है? जैसे मान लीजिए आपसे प्रश्न पूछ दिया व्यपहरण के लिए या किडनैपिंग के लिए जुर्म दंड क्या है, पनिशमेंट क्या है, तो आपका क्या हो जाएगा, सात वर्ष तक का कोई भी कारावास, आपका सश्रम भी हो सकता है, सादा भी हो सकता है, कठोर श्रम के साथ भी हो सकता है, सादा कारावास भी हो सकता है, सात वर्ष से ज्यादा नहीं है। और आपका क्या है, जुर्माना है। एक किसमें कहा गया है, एक सौ सैंतीस में कहा गया है। आगे बढ़ते हैं, एक सौ अड़तीस क्या है, अपहरण। अपहरण का मतलब क्या हो गया, अबडक्शन हो गया। क्या हुआ, हो गया आपका, अबडक्शन हो गया। चलिए अबडक्शन की बात करते हैं। जो कोई किसी व्यक्ति को किसी स्थान के, अब देखिए मैं एक बात बता दूं, जैसे बच्चा मुझसे पूछता है, बच्चा मुझसे पूछता है कि सर किताब बता दीजिए, तो मैं रुको आपको एक बात बताता हूं। अब जैसे यहाँ पे है ना, देखो यहाँ पे ए वाली जो किताब मैं बता रहा हूँ, ए वाली जो है नई BNS, तो इसमें एकदम कंफर्म नहीं हो पाता है, तो मैं पुराने वाली में आईपीसी में देखता हूँ कि उस चीज, क्योंकि ये वाली किताब बसंती लाल बावेल की है तो तग, बहुत शानदार बुक है, ठीक है। तो अब यहाँ से मुझे और कंफर्म हो जाता है क्या, अब यहाँ अपहरण के बारे में जो है दो लाइन में लिख दिया है, जो कोई किसी व्यक्ति को किसी स्थान से ले जाने के लिए बल द्वारा विवश करता है या किन्हीं प्रवंचनापूर्ण उपायों द्वारा उत्प्रेरित करता है। अब कैसे प्रवंचनापूर्ण उपायों द्वारा, जैसे मान लीजिए मैंने कह दिया दोस्त को कि आ जाओ यहाँ पे, मैंने उसको फोन करके बुला लिया कि चलो तुम्हारा ये, जैसे आप देखे होंगे कोई मतलब नहीं बुला लेते हैं दोस्त को, आ जाओ भाई, ठीक है, और फिर उसका क्या कर लेते हैं, अबडक्शन कर लेते हैं, किडनैपिंग नहीं, अबडक्शन कर लेते हैं, अपहरण कर लेते हैं। तो ये आपका किसमें है, धारा 138 में है। लेकिन इसमें जो है आपका इसमें जो है आपका दिया गया है। व्यपहरण और अपहरण में अंतर भी मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको पता रहे, ठीक है। जैसे व्यपहरण और अपहरण, अपहरण जो हो गया आपका 138 में है। चलिए इसका सजा भी, सजा भी बता देता हूं। सजा इसमें देखिए, इस वाले बुक में नहीं वो, वो किया है, इस वाले में देख लेता हूं अपहरण के लिए दंड दिया है क्या। अपहरण, जो कोई किसी व्यक्ति को किसी स्थान से जाने के लिए बल द्वारा विवश करता है यह कहा जाता है। इस परिभाषा को और भी सरल ढंग से हम इस प्रकार प्रस्तुत कर सकते हैं, जो कोई किसी व्यक्ति को किसी स्थान से ले जाने के लिए बलपूर्वक विवश करता है या बलपूर्वक उपायों से उत्प्रेरित करता है। बलपूर्वक विवश करने का मतलब हो गया, जैसे आप देखते होंगे गाड़ी आके रुकती है रोड पे, एक व्यक्ति जा रहा है, एक व्यक्ति जा रहा है और यहाँ पे गाड़ी आके रुकी और दो चार लोग पकड़ के उसको खींच लेते हैं, इसको क्या कहा जाएगा, अबडक्शन कहा जाएगा, यानी कि अपहरण कहा जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं, अब अंतर देख लेते हैं, ठीक है। व्यपहरण और आ, हम जो है किडनैपिंग में, किसमें, किडनैपिंग में, किड याद रखना, कैसे याद रखोगे, किडनैपिंग में क्या है आपका किड वर्ड है, क्या किडनैपिंग में किड वर्ड है, तुरंत समझ जाओगे हाँ ये बच्चों से संबंधित होता है। क्या किडनैपिंग में क्या है, किड है, किड नहीं बोलते हैं छोटे बच्चों को किड, तो इससे याद रखना किडनैपिंग में क्या है आपका नैप, नैप करना मतलब किसी को क्या करना, ये आप वर्ड पे ध्यान दोगे ना, किडनैपिंग, क्या किडनैपिंग, किड और नैप, किड और नैप वर्ड पे ध्यान दोगे तो एक सौ सैंतीस को समझ जाओगे, क्या एक सौ सैंतीस को समझ जाओगे, ठीक है। एबडक्ट, यहाँ पे ए और डी है यानी अडल्ट याद रखना, ए और डी है तो अडल्ट याद रखना, ठीक है। ए आपका हो गया। अंतर मैं बता दूं क्या है, अपहरण जो है आपका, अपहरण यानी ये वाला चीज किसी भी आयु के व्यक्ति का किया जा सकता है। अपहरण जो है आपका किसी भी आयु के व्यक्ति का किया जा सकता है, लेकिन व्यपहरण जो है केवल अवयस्क या विकृत चित्त वाले व्यक्ति का ही किया जाता है। यदि अवयस्क यदि पुरुष है तो सोलह वर्ष से कम आयु का, और यदि स्त्री है तो अट्ठारह वर्ष से कम आयु की होनी चाहिए। किडनैपिंग जो है क्या होना चाहिए, केवल किसी अवयस्क या विकृत चित्त वाले व्यक्ति का ही किया जा सकता है। फिर आपका अपहरण में बल या छल का प्रयोग किया जाना आवश्यक है, जबकि व्यपहरण में बल और छल का प्रयोग आवश्यक नहीं है, ठीक है। हाँ तो यही मुख्य है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम लोग अगला धारा पे एक सौ चालीस, हत्या करने के लिए या फिरौती आदि के लिए व्यपहरण या अपहरण। क्या है हमारा धारा एक सौ चालीस? यहाँ पे प्रश्न क्या बनेगा बस इतना जान लीजिए। यहाँ पे बहुत अगर प्रश्न पढ़ने का चांस रहेगा तो आपसे पूछेगा दंड इसका क्या है। हत्या करने के लिए या फिरौती आदि के लिए व्यपहरण या अपहरण का दंड क्या है, या आपसे सेक्शन पूछ देगा। तो सेक्शन क्या है एक सौ चालीस, इसका दंड जान जाइए। अब इसको हम कैसे समझा सकते हैं आपको, जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को क्या किया गया, उसके घर से उठा लिया गया बलि देने के लिए, क्या हत्या करने के लिए उठा लिया गया, तो ये भी आ जाएगा इसमें। या उससे फिर उसके घर वालों से ऐसा प्रतीत कराया जा रहा है कि अगर तुम पैसा नहीं दोगे तो हम तुम, तुम्हारे घर में जो बच्चा है या आदमी, देखो यहाँ पे अपहरण भी है आपका, व्यपहरण भी है, तो आदमी या बच्चा जो भी है उसको मार देंगे, तो ये किसमें है, एक सौ चालीस में है। इसका सजा देख लेते हैं हम लोग क्या है सजा, सजा सजा सजा, हम्म, दस, एक मिनट, इसमें सजा कई तरह का दिया है।
सजा कई तरह का दिया है, ठीक है। इस सजा इसका नॉर्मली जो कोई किसी व्यक्ति का अपहरण करेगा, धमकी देने या इसमें दो तीन तरह का कंडीशन दिया हुआ है। क्या दो तीन तरह का कंडीशन दिया हुआ है, तो मुझे नहीं लगता है यहाँ से प्रश्न पूछेगा, क्योंकि वो खुद एग्जामिनर भी कंफ्यूज हो जाएगा कि हम कौन सा इसमें प्रश्न बनाएं, ठीक है। क्योंकि इसमें जो है तीन कंडीशन दे दिया है, एक काम वासना के लिए दे दिया है और एक दे दिया कि बहुत डर, मतलब ऐसा डराया धमकाया जा रहा है कि मृत्यु तक होना प्रतीत हो, और तीसरा अलग कंडीशन है। तो यहाँ से बस इतना ही पूछा जा सकता है कि हत्या करने के लिए या फिरौती याद करने के लिए व्यपहरण या अपहरण आपका किस सेक्शन में है। सेक्शन आपका 140 में है, किडनैपिंग और abducting in order to murder और फॉर रैंसम। चलिए अब हमारा है 143 व्यक्ति का दुर्व्यापार, ट्रैफिकिंग ऑफ ए पर्सन। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ट्रैफिकिंग। तो ट्रैफिकिंग का मतलब क्या होता है, किसी व्यक्ति को जैसे या व्यक्तियों के समूह को आप क्या कर रहे हैं, लेबर का काम या ऐसा कुछ काम करने के लिए जबरदस्ती क्या कर रहे हैं, जबरदस्ती या अवैध रूप से क्या कर रहे हैं, यहाँ से वहां भेज रहे हैं किसी को या इधर उधर भेज रहे हैं। तो ये किसमें आ जाएगा, व्यक्ति का दुर्व्यापार आ जाएगा। आप देखते होंगे कई बार गाड़ियों में, ट्रैक्टर टालियों में आदमी पकड़े जाते हैं, तीस तीस चालीस लेबर दूसरे राज्य से या दूसरी जगह से, उनका क्या किया जाता है, व्यक्ति का दुर्व्यापार किया जाता है या ट्रैफिकिंग ट्रैफिकिंग किया जाता है। उनको धमकियों का प्रयोग करके या बल का प्रयोग करके जो है काम कराया जाता है, ठीक है। तो ये सब चीजें आ जाएंगी। अधिक से अधिक यहाँ पे पूछ सकता है तो आपसे यही पूछ सकता है। और यहाँ भी सजा कई तरह का है, छह सात तरह का सजा का दे दिया है, तो सजा पूछने का चांस ही नहीं है। जहां आपका सिंपल सा है कि इसके लिए क्या है सजा, वहीं पूछ सकता है, नहीं तो अगर तीन चार तरह की दे दिया कंडीशन तब सजा नहीं पूछेगा वहां से, या अधिक से अधिक पूछ देगा तो व्यक्ति का दुर्व्यापार किस सेक्शन में है, बस। बहुत ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन मैं सोचा छोड़ू ना, पढ़ा दूं इसको। फिर आ जाते हैं हम लोग सेक्शन 146, विधि विरुद्ध अनिवार्य श्रम। विधि विरुद्ध अनिवार्य श्रम, अनलॉफुल कंपलसरी लेबर। ये क्या हो जाएगा आपका, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति को आप क्या किए, लैंगिक शोषण या किसी तरह दासता कराने के लिए, दासता मतलब गुलामी कराने के लिए आप उसको क्या किए, अपने घर पर रख लिए, बंधक टाइप का बना लिए, उससे ले, उसकी मर्जी के खिलाफ आप उससे क्या करा रहे हैं, काम करा रहे हैं, तो ये किसमें आ जाएगा आपका, विधि विरुद्ध अनिवार्य श्रम में आ जाएगा, ठीक है। इसका आप याद रख लीजिए सजा क्या हो जाएगा, एक वर्ष तक का या जुर्माना से, क्या इसका सजा याद रखिएगा। इसके लिए सजा क्या हो जाएगा आपका, एक वर्ष तक का।
क्या एक वर्ष तक का हो जाएगा, क्योंकि इसमें एक ही कंडीशन है तो ऐसे में आपका पूछा जा सकता है। अगर कई कंडीशन रहता है तब पूछे जाने का चांस कम रहता है, ठीक है। दोनों में से किसी भात के कारावास से या जुर्माना, एक वर्ष तक का या जुर्माना या दोनों, या जुर्माना या दोनों का मतलब क्या हो जाएगा, या तो एक वर्ष तक का कारावास हो जाएगा या जुर्माना हो जाएगा या ये दोनों हो जाएगा, ठीक है। तो बस आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। मैं देख रहा हूँ मतलब वीडियो देखने वाले लोगों की संख्या बहुत कम हो जा रही है, लेकिन जो लोग देख रहे हैं मैं बता दूं उनके लिए बहुत ही फ़ायदे की बात है। जितने मैंने बोला था ना, लोग स्टार्टिंग तो कर लेते हैं किसी चीज़ का, लेकिन उसको कंटिन्यू नहीं रख पाते हैं, और यही असफलता का सबसे बड़ा कारण होता है कि आप जो है किसी काम को तो स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन फिर बीच में कई तरह के जब डिस्ट्रैक्शन आते हैं तो आप मतलब कई जगहों पर आप अपना ध्यान लगा देते हैं, भंग हो जाता है। पहले तो आप सोचते हैं वर्दी चाहिए, वर्दी चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, मैं कुछ भी कर लूँगा, लेकिन दो चार दिन दस दिन में आपका पूरा हवा निकल जाता है, ठीक है। लेकिन जो लोग कंटिन्यू हैं, मैं निश्चित बोल सकता हूं, एक दिन मैं जब ये BNS कंप्लीट करा दूंगा तो आपको पेपर कराऊंगा पिछले वर्ष का, आप खुद पता चल जाएगा कि नब्बे परसेंट आपसे क्वेश्चन एकदम आसानी से हलवा की तरह होंगे बिना किसी टेंशन के। तो जय हिंद, जय भारत।